भीषण गर्मी के बीच smart prepaid meter ने लोगों की परेशानियाँ बढ़ा दी है। Smart prepaid meter recharge के बावजूद भी उससे बिजली कट रही है, जिससे भीषण गर्मी में राजधानी वासियों को काफ़ी ज़्यादा समस्याओं का सामना करना पड़ रहा है। ये न सिर्फ राजधानी में बल्कि बिहार के उन तमाम ज़िलों में जहां पर स्मार्ट प्रीपेड से बिजली का लुत्फ उठा रहे लोग, वहां पर भी समस्याएं काफ़ी ज़्यादा विकराल हो रही है। रीचार्ज रहने के बावजूद भी बिजली कट रही है और मैसेज आता है कि आपका रीचार्ज जो है वो ख़त्म हो गया है। ऐसे में लोग बिजली विभाग पर काफ़ी ज़्यादा नाराज़ भी हैं। बिजली विभाग की ये लापरवाही सिर्फ गर्मी में ही नहीं चल रही है, अन्य दिनों में भी बिहार के तमाम जिलों में जहां पर बिजली की समस्या है, ऐसे में लोग इससे काफ़ी ज़्यादा परेशान हो रहे हैं। एक तो 44 डिग्री का टेम्परेचर, तापमान और ऊपर से बिजली की आंख मिचौली, लोग परेशानियों से शिकायत दर्ज कराए भी तो कहाँ कराए, शिकायत दर्ज कराने जाते हैं तो टाल मटोल करके इसे इग्नोर कर दिया जाता है। अब राजधानी पटना की चर्चा करेंगे। राजधानी पटना में जिस तरीके से बिजली की समस्या की वजह से आंख मिचौली हो रही है, ट्रिपिंग की समस्या तो थी ही, अब prepaid meter के सर्वर में तकनीकी गड़बड़ी की वजह से नई समस्या आ गई है। मीटर रीचार्ज करने के घंटों बाद बिजली आ रही है। दरअसल इस समय लोग गर्मी से राहत पाने के लिए एसी, कूलर इत्यादि चला रहे हैं। इससे हर घर में बिजली की खपत बढ़ी है। इसकी वजह से फीडरों के ओवरलोडिंग होने से ट्रिपलिंग की समस्या बढ़ गई है। बिजली काटने पर रोज कमाने खाने वाले लोग प्रत्येक दिन smart meter को रीचार्ज करते हैं, लेकिन smart prepaid meter के सर्वर में तकनीकी गड़बड़ी आने के कारण रीचार्ज करने के घंटों बाद सप्लाई चालू नहीं हो रही है। बुधवार की रात राजीव नगर के एक उपभोक्ता ने शाम सात बज के इकतालीस मिनट पर स्मार्ट प्रीपेड के रीचार्ज किया। उनकी बिजली सप्लाई रात दस अंठावन में चालू हुई। इस तरह शाम में smart prepaid meter को रीचार्ज कराने वाले दर्जनों उपभोक्ताओं की बिजली सप्लाई चालू होने में घंटों समय लग रहा है। इस कारण भीषण गर्मी से लोगों को परेशानियों का सामना पड़ रहा है। इस संबंध में जब सवाल पूछा गया बिजली मुख्यालय कंपनी के अधिकारियों से, तो उन्होंने कहा कि smart meter लगाने वाले एजेंसियों को जल्द सप्लाई चालू करने का निर्देश दिया गया है, अब कोई परेशानी नहीं होगी। वहीं smart prepaid meter लगाने वाली कंपनी के अधिकारी ने कहा कि अचानक एक साथ अधिक लोगों द्वारा रिचार्ज किए जाने की वजह से परेशानियां बढ़ रही हैं। और देखिए, ट्रिपिंग की समस्या सबसे ज़्यादा किन इलाकों में है, तो पटना सिटी में है, गुलजार बाग में है, राजेंद्र नगर में है, कदम कुआं में है, कंकड़ बाग में है, चित्रगुप्त नगर में है, टीचर्स कॉलोनी में है, दानापुर में है, बेऊर में है, दीघा में है, जयप्रकाश नगर सहित कई दर्जनों इलाकों में ट्रिपिंग की समस्या हो रही है। इन इलाकों में 10 मिनट से लेकर 30 मिनट तक बिजली गुल होने के बाद सप्लाई हो रही है। इससे पहले बीते दिनों आ, शहर के एक दर्जन अधिक फीडर में ट्रिपिंग होने लगी। इस कारण लोगों को परेशानियों का सामना करना पड़ा है। अब देखिए, क्यूआर स्कैन कर फ्यूज कॉल सेंटर से संबंधित शिकायत जो है आप दर्ज कर सकते हैं और इसमें जो है क्यूआर स्कैन जो है वो दिया गया है। इसे आप इसे स्कैन कीजिए, आपके स्क्रीन पे वो क्यूआर स्कैन चल रहा होगा और इस क्यूआर स्कैन की मदद से आप बिजली की समस्या जो है वो कर सकते हैं। तो इस तरीके से बिहार की राजधानी पटना में लगातार smart prepaid meter की वजह से लोग परेशान हैं। रीचार्ज करने के घंटों बाद ऐसी समस्याएं जो हैं वो आ रही हैं, लोग काफ़ी ज़्यादा परेशान हैं। हालांकि बिजली विभाग के द्वारा ये कहा जा रहा है कि हम जल्द से जल्द समस्याओं का समाधान करने वाले हैं। देखते हैं क्या होता है, बिजली विभाग किस तरीके से समस्याओं का समाधान करता है। सिर्फ राजधानी की बात नहीं है, बिहार के तमाम ज़िलों में ये समस्याओं का सामना लोगों को करना पड़ रहा है। तो फिलहाल इस वीडियो में इतना ही। जुड़े रहिए, तमाम खबरें smart prepaid meter से जुड़ी हम आपके लिए लाते रहेंगे। बहुत बहुत धन्यवाद।